Hello friends, welcome to BIOLOGYEDUTAINER. आज हम बात करेंगे PHYLUM MOLLUSCA की। This is an important phylum among non chordates. Non chordates की अगर बात की जाए तो ये इम्पोर्टेंट PHYLUM है। आर्थ्रोपोडा के बाद PHYLUM MOLLUSCA सबसे बड़ा PHYLUM माना जाता है। देखते हैं इसकी विशेषता क्या है, इनके करेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या हैं। MOLLUSCA की बात की जाए अगर तो ये कॉमनली मरीन होते हैं, कुछ फ्रेश वाटर भी होते हैं और कुछ टेरेस्ट्रियल भी होते हैं। कुछ यीस्टर, ऑक्टोपस और स्नेल्स, ये सारे आते हैं हमारे PHYLUM MOLLUSCA में। कुछ आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये भी बिल्कुल नॉर्मल अभी तक जो हमने पढ़ा एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, बिल्कुल उसी के तरीके के ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल होते हैं। कैसे होते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, मीन्स ट्रिपल जर्म लेयर होती है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म एंड एंडोडर्म। अब जब एक्टो और एंडो है उससे कोई बड़ी बात नहीं होगी, लेकिन मीजो होने के कारण इनमें ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक। या तो ऑर्गन लेवल का होगा और या तो ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होगा। तो हमने जब एनालिडा से शुरुआत की तो एनालिडा और आर्थ्रोपोडा में ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन था। उससे पहले जब हम गए तो प्लेटीहेलमिन्थीस और निमेटोडा, इनमें ऑर्गन लेवल का, चूंकि वो भी ट्रिप्लोब्लास्टिक थे लेकिन उनमें ऑर्गन लेवल का ऑर्गेनाइजेशन था, ऑर्गन सिस्टम मतलब ऑर्गन सिस्टम डेवलप नहीं हो रहा था। यहाँ पे ऑर्गन सिस्टम भी डेवलप हो रहा है जब से हमने एनालिडा की बात की है। तो बिल्कुल उसी तरीके से MOLLUSCA में भी ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, बट थोड़ा सा डिफरेंस है, ये ज़्यादातर एसिमेट्रिकल होते हैं, मीन्स इनमें कोई सिमेट्री नहीं होती है। इसको किसी भी प्लेन में आप कट करें तो ये इक्वल डिवाइड नहीं हो सकते हैं, कुछ एक को छोड़कर जो कि बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं। क्लियर। अब अगले पॉइंट पे आते हैं। इनकी पूरी बॉडी कैलकेरियस सेल से कवर्ड होती है as exoskeleton. What is exoskeleton? इस टर्म को पकड़िएगा। इस स्केलेटन या तो एंडो होगा और या तो एक्सो होगा, जो कि बेस होता है, जो कि शेप प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो इंटरनल शेप जो प्रोवाइड करने का काम करेगा वो होगा एंडोस्केलेटन। हमारा भी स्केलेटल सिस्टम होता है, इसमें सारे बोन्स अरेंज होते हैं, क्लियर। लेकिन एक्सोस्केलेटन बॉडी, पूरी बॉडी को कवर करेगा और एक्सटर्नल शेप प्रोवाइड कराएगा। जैसे कि आर्थ्रोपोड्स में भी काइटिनस एक्सोस्केलेटन था, अगर आप कंपेयर कर रहे हैं तो NCERT आप जब पढ़ेंगे तो कंपेयर करना जरूरी है, जिससे आप कॉम्पिटिटिव लेवल पे मजबूत कर पाएंगे अपने आप को। तो आर्थ्रोपोड्स में भी काइटिनस एक्सोस्केलेटन था, वैसे ही मोलस्कन्स में भी एक्सोस्केलेटन होता है, लेकिन वो कैसा होता है? कैलकेरियस होता है। It means calcium carbonate की सेल होती है इनकी बॉडी के ऊपर। जैसे कि स्नेल्स में आपने देखा होगा, पाइला में भी देखा होगा, तो पूरी बॉडी जो है कैलकेरियस सेल से कवर्ड होती है। क्लियर। अगली चीज है, इनकी बॉडी जो है वो अनसेगमेंटेड है। क्या है? अनसेगमेंटेड है, मीन्स कोई डिस्टिंक्ट सेगमेंट नहीं होता है। जैसे कि आर्थ्रोपोड्स में आपने देखा head, thorax and abdomen, annelids में आपने देखा मेटामेरिक रिंग्स उसमें पाई जाती थी, बट ये अनसेगमेंटेड होते हैं। बट ये क्या होते हैं? अनसेगमेंटेड होते हैं। लेकिन बात की जाए तो कुछ डिस्टिंक्ट रीजन में इनकी बॉडी डिवाइड भी होती है। वो रीजन कौन कौन से हैं? Head, foot and visceral hump. ठीक, तो ये अब जानना जरूरी है। अगर हेड की बात की जाए, अगर आप एक स्नेल की बात कर रहे हैं तो कुछ ऐसे आपको दिखाई पड़ रहे होंगे स्नेल। तो जब स्नेल को आप देख रहे हैं तो स्नेल्स में आप ये टेंटिकल देख रहे होंगे। ये टेंटिकल्स क्या है? सेंसरी टेंटिकल्स हैं। कैसी टेंटिकल्स हैं? सेंसरी टेंटिकल्स हैं। और इन्हीं टेंटिकल्स के ऊपर स्पेशल टाइप का फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन होता है, जिसको कहते हैं हम रेडुला। ठीक, जहां पे माउथ होता है इसका। क्लियर, रेडुला ये टर्म आएगा, ठीक है, एनसीईआरटी में भी मेंशन है और रेडुला पूछा भी गया है पिछले एग्जाम्स में। ठीक है, तो रेडुला कहाँ पे होगा? रेडुला होगा वही सेंसरी जो टेंटिकल्स होती हैं जो कि आपको यहाँ पे दिख रही हैं, ये टेंटिकल्स हेड रीजन पे होती हैं, जो कि फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन है। ठीक है, जहाँ पे उनका माउथ होता है। क्लियर। अब माउथ की बात की गई है तो एलिमेंट्री कैनाल की भी बात कर लेते हैं। ऑर्गन सिस्टम लेवल का इनमें ऑर्गेनाइजेशन होता है और पूरी बॉडी में एलिमेंट्री कैनाल जो होती है mouth, mouth to anus complete होती है। क्लियर, माउथ टू एनस इनका जो एलिमेंट्री कैनाल है वो कंप्लीट होगा। अब ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है तो कि कुछ चीज़ें और भी हम देख लेते हैं। ठीक है, अब वो क्या है, इनमें रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा होगा या और सारे सिस्टम कैसे फंक्शन कर रहे हैं। ठीक, तो मेंटल इनकी बॉडी का जो सेगमेंट है हेड, फुट और विसरल हम इसमें हेड की मैंने बात की कि हेड पे सेंसरी टेंटिकल्स होते हैं और उसी पर माउथ होता है, कहाँ पे? रेडुला पे। ठीक है, तो हेड के बाद आते हैं फुट पे और फुट के बाद विसरल हम्प पे। क्लियर, तो जो विसरल हम्प होता है, विसरल हम्प के अंदर उनके दो सिस्टम होते हैं, एक एक्सक्रीटरी सिस्टम और एक रेस्पिरेटरी सिस्टम। वो कहाँ पे होते हैं? विसरल हम्प पे होते हैं। और जो फुट और विसरल हम्प है, इस फुट इनका लोकोमोटरी ऑर्गन होता है। फुट क्या होगा? फुट इनका लोकोमोटरी ऑर्गन है। और फुट और विसरल हम्प के बीच का जो पार्ट होता है वो थोड़ा स्पॉन्जी होता है, जिसको हम बोलते हैं मेंटल। क्या बोलेंगे? मेंटल।
हेड इनका सेंसरी, अ, टेंटिकल्स हेड पे होते हैं। क्लियर। तो रेडुला की बात की जाए तो वो हेड रीजन पे होगा। म-, इस, इनकी जो एलिमेंट्री कैनाल होगी वो क्या होगी, माउथ टू एनस कंप्लीट होगी। फुट क्या होता है, फुट इनका लोकोमोटरी ऑर्गन है। और विसरल हम्प क्या है, विसरल हम्प में दो सिस्टम एक साथ रहते हैं इनमें, एक्सक्रीटरी सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम। अब फुट और विसरल हम्प, जैसे मान लीजिए ये आपका क्या है, ये फुट रीजन है और ये क्या है, विसरल हम्प है। क्लियर। तो फुट और विसरल हम्प के बीच में कुछ स्पॉन्जी पार्ट होता है। क्या होता है, स्पॉन्जी पार्ट होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, मेंटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मेंटल। और ये जो कैविटी है, इस कैविटी को बोलते हैं मेंटल कैविटी। क्लियर। अब ये जो मेंटल है, मेंटल किन चीज़ों से मिलकर बना होता है, तो इनकी जो स्किन्स होती हैं, स्किन्स की जो फोल्डिंग है, उन्हीं फोल्डिंग्स से ही मेंटल बना हुआ होता है। ठीक है, मेंटल का जिक्र आता है कि मेंटल कहाँ पे, किन ऑर्गन्स में मेंटल होता है, मेंटल्स की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है। तो मेंटल की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, ये हेड, सॉरी, ये फुट और विसरल हम्प के बीच का जो स्पॉन्जी पार्ट होता है वहीं पे ये मेंटल होता है। क्लियर। अगली चीज है रेस्पिरेटरी ऑर्गन में इनमें है क्या। रेस्पिरेटरी ऑर्गन में पहली चीज तो मैंने बता दी कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन पाए कहाँ जाएंगे, रेस्पिरेटरी और एक्सक्रीटरी, ये दोनों सिस्टम इनके कहाँ होते हैं, इसी विसरल हम्प में होते हैं। कहाँ होते हैं, विसरल हम्प में होते हैं। ठीक, तो ये स्पॉन्जी और सॉरी, तो ये होंगे कहाँ, between the mantle cavity, visceral hump के अंदर मेंटल कैविटी में ये प्रेजेंट होते हैं। क्लियर। अब इनके सेक्सेस की बात की जाए तो ये सेपरेट होते हैं, मीन्स मेल और फीमेल ऑर्गन्स अलग-अलग होंगे। अगर यीस्टर की बात की जाए तो मेल ईस्टर फीमेल ईस्टर अलग होगा। क्लियर। और साथ ही साथ ये एग लेइंग होते हैं, मीन्स ओविपेरस होते हैं, जिस जैसे कि हमने पिछले में देखा, आर्थ्रोपोड्स में हमने देखा था, वो भी क्या थे, ओविपेरस ही थे, मीन्स वो भी एग लेइंग थे। वैसे ही अगर हम बात करें मोलस्कन्स की, तो मोलस्कन्स भी क्या होते हैं, मोलस्कन्स भी एग लेइंग ही, यानी कि ओविपेरस ही होते हैं। साथ ही साथ इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब क्या हुआ, जाइगोट के बाद तुरंत डायरेक्ट डेवलपमेंट किसमें नहीं होगा, डायरेक्ट डेवलपमेंट न्यू इंडिविजुअल में नहीं होगा, वो इनडायरेक्ट तरीके से होगा। ठीक, अभी जब आगे इकाइनोडर्मेटा आप पढ़ेंगे तो और डिटेल में ये चीज़ें आएंगी।
कुछ एग्जाम्पल्स की बात करें तो एक स्नेल्स हो गया, आपको दिख रहा होगा, ये ऑक्टोपस है, ऑक्टोपस भी किसका एग्जाम्पल है, मोलस्कन्स का ही एग्जाम्पल है। यीस्टर, what is यीस्टर, आपने ये नेम तो पहले सुने होंगे स्नेल और ऑक्टोपस के। और यीस्टर क्या है, पर्ल ईस्टर की बात करें, यीस्टर जैसे सीप जिसमें मोती होता है, ठीक है, तो वो ईस्टर क्या है, ये भी एक टाइप के मोलस्कन्स ही होते हैं जिनके अंदर हम सीप का फॉर्मेशन करते हैं। लार्ज स्केल पे एक्वाकल्चर के लिए ईस्टर्स का यूज़ किया जाता है। क्लियर, तो ये ओवरऑल हो गया हमारा PHYLUM MOLLUSCA. आर्थ्रोपोडा PHYLUM के बाद दूसरा सबसे बड़ा PHYLUM होता है, ठीक है। इनकी बॉडी हेड, फुट और विसरल हम्प में डिवाइडेड होती है, अनसेगमेंट होगी, ये डिस्टिंक्ट रीजन है इनके बॉडी के। बॉडी में ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन होता है। क्लियर, ये भी बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं या फिर एसिमेट्रिकल होते हैं, मोस्टली तो एसिमेट्रिकल ही होते हैं और ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, मीन्स इनमें triple germ layer embryonic development के समय होती है। ये मोस्टली मरीन ही होते हैं, कुछ फ्रेश वाटर में भी होते हैं और कुछ टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में भी पाए जाते हैं। तो ये ओवरऑल हो गया हमारा मोलस्कन्स के बारे में, PHYLUM MOLLUSCA. अब इसके बाद जो है वो आएगा इकाइनोडर्मेटा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है इकाइनोडर्मेटा। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इकाइनोडर्मेटा हमारे नॉन कॉर्डेट्स में कुछ एक्सेप्शनल फीचर्स लेकर के आता है जो कि अभी तक आपने किसी नॉन कॉर्डेट्स में नहीं देखे थे। वो एक्सेप्शनल फीचर क्या है वो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा, तब तक बने रहिए मेरे साथ। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। Thanks.